હું પંડ્યા આરતી, આપ જોઈ રહ્યા છો Spark Today News. અખિલ ભારતીય પૂર્વ સૈનિક સેવા પરિષદ Gujarat પ્રદેશ દ્વારા આજરોજ ફિલ્ડ માર્શલ માનેકશોનું સ્મારકના લોકાર્પણ કરવામાં આવ્યું, જેમાં Vadodara મહાનગરપાલિકાના mayor Nilesh Rathod, deputy mayor Nandaben Joshi, વિધાનસભા રાવપુરાના ધારાસભ્ય બાલુભાઈ શુક્લ, ભારતીય જનતા પાર્ટીના પ્રમુખ વિજયભાઈ શાહ, સાંસદ રંજનબેન ભટ્ટ, ચેરમેન ડોક્ટર હિતેન્દ્ર પટેલ અને અનેક કાઉન્સિલર મિત્રો ઉપસ્થિત રહ્યા.
ये मैडम तीसरा प्रतिमा का अनावरण हो रहा है। एक पुनः
कि वलसाड़ के रहने वाले, उनके परिवार से, Gujarat से बिलोंग करने वाले, जिन्होंने पंजाब में जाकर के अपनी प्रारंभिक दंडक श्री विधानसभा के बालकृष्ण जी, श्रीमती।
આજનો દિવસ એટલે બરોડા શહેર માટે એક ગૌરવનો દિવસ છે, કારણ કે બરોડા શહેરની અંદર આજે એક નવું
Vijay Shah, dynamic president, Bharatiya Janata Party Vadodara.
मन में प्रीत रहे,
संकल्प है सब भारत माँ की, सबके मन में प्रीत रहे।
संगठना में महाशक्ति है, नई प्रेरणा लाए हैं।
हम भारत के पूर्व सैनिक नई प्रेरणा लाए हैं।
देश की रक्षा करते थे, सद शिक्षा और सद विचार से मानवता को पुष्ट करे, सैनिक नई प्रेरणा लाए हैं। देश की रक्षा करते थे, अब सागर हो या हो खाई,
बर्फ की चोटी तपती रेती, सागर हो या हो खाई।
शत्रु पोत और टैंक विमानों की देखो शामत आई।
शत्रु पोत और टैंक विमानों को देख सामत आई।
भारत के जल थल।
On behalf.
હવે હા હવે આપણા લોકલાડીલા સાંસદ શ્રીમતી રંજનબેન કહેવાની કે રાત દિવસ આ પ્રોગ્રામ માટે એમણે અમને સાથ આપ્યો છે અને ઇવન આજે બી સવારે અમારા પહેલા આવી ગયેલા, કાલે રાત્રે.
ભારતીય પૂર્વ સૈનિક સમિતિ Gujarat અને Vadodara કોર્પોરેશન દ્વારા આજે જે આપણા ખૂબ જ સુરવીર કહેવાય, જેમને મહારાણા પ્રતાપનું બિરુદ બિરુદ મળેલું છે, એવા આપણા ફિલ્ડ માર્શલ માનેકશા સાહેબની આજે મૂર્તિનું અનાવરણ Vadodara શહેરમાં કરવામાં આવ્યું છે. સૌભાગ્યની વાત એ છે કે પૂરા ભારત વર્ષની અંદર આ ત્રીજી જ રાજ્ય ત્રીજો શહેર છે કે જેમાં એમની પ્રતિમાનું મૂકવામાં આવી છે. આજે આપણા Vadodara શહેર માટે ખૂબ ગૌરવની વાત છે કે Vadodara શહેરમાં એક નવું નજરાણું આજે એમના થકી Vadodara શહેરમાં એક ઓળખ વધશે. અને સાથે સાથે કહેવાય છે કે પાંચ પાંચ યુદ્ધો, જેમને પાંચ પાંચ યુદ્ધોની અંદર લડત આપીને આ દેશની જે સેવા કરી છે, એવા વીરને આજે ચોક્કસ વંદન કરવાનો દિવસ.
आज बड़े गौरव की बात है कि हमारे वीर जाबाज field marshal S H F J, अभी आप शायद आप लोग बोल करके कि इनका पूरा नाम क्या है, पूरा नाम यह है शेम हॉर्मुस जी फ्राम जी जमशेद जी मानेकशा। और इन्होंने वलसाड़ के अंदर इनका जन्म होता है और इसके बाद आगे उनके पिताजी के साथ अमृतसर में वो सेटल हो गए। अमृतसर में प्रारंभिक पढ़ाई पूरी करी और शेरवुड कॉलेज नैनीताल में अभ्यास करने के बाद मन की इच्छा तो थी, उनके परिवार में टोटल छः लोग का परिवार था। दो बड़े भाई इंग्लैंड में इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए गए, छोटा भाई रॉयल इंडियन एयरफोर्स में ज्वाइन हुआ, दो बहनें शिक्षिकाएं बनी और फील्ड मार्शल मानेकशा जिन्होंने डॉक्टर बनने की इच्छा जाहिर करी, लेकिन उनके पिताजी ने उनको जब मना कर दिया तो उन्होंने गुस्से में आकर के भारतीय सेना को ज्वाइन कर लिया। उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर इंडियन मिलिट्री एकेडमी में प्रवेश पा लिया। सर्वप्रथम भारत का अगर इंडियन आर्मी कोई ऑफिसर है तो वो फील्ड मार्शल मानेकशा है। उन्होंने I M A Indian military academy Dehradun के अंदर चौथी फरवरी उन्नीस सौ चौंतीस के अंदर बारह जो राइफल है, फ्रंटियर फोर्स राइफल ज्वाइन किया और इसके बाद सेना के अंदर उन्होंने पांच पांच युद्धों में भारत को विजय प्राप्त कराया, एक्सेप्ट चाइना। सर्वप्रथम सेकंड वर्ल्ड वॉर के अंदर उन्होंने अद्भुत बहादुरी पूर्वक कार्य किया। उस कार्य के दौरान सेतांग नदी के किनारे बर्म बर्मा के अंदर उनका डिप्लॉयमेंट था और जापानियों ने आकर के एल एम जी फायर उसके ऊपर खोल दिया, जिसकी बदौलत उनके सीने में सात गोलियां लगी और फिर भी वो जाबाज बहादुर सैनिक अपनी बहादुरी के कारण जिंदा रहा और उनकी तमाम गोलियां निकालने के लिए ऑस्ट्रेलिया का जो सर्जन आया, उन्होंने कहा है कि ये बचना बहुत मुश्किल है, लेकिन जिसको राम राखे उसको कौन चाखे, इसी कहावत के अनुसार उन्होंने पूरा सातों गोलियों को निकाल दिया और जापानियों को फिर वहां से दूर खदेड़ दिया। तो उसी समय नाइनटीन फोर्टी टू के अंदर फील्ड मार्शल मानेकशॉ को सबसे पहला पदक यानी कि मिलिट्री क्रॉस ब्रिटिश आर्मी के द्वारा उनको दिया गया। और इसके पश्चात नाइनटीन फोर्टी सेवन और फोर्टी एट फोर्टी नाइन के युद्ध के अंदर में उन्होंने असाधारण कार्य किया। नाइनटीन सिक्सटी टू वॉर के अंदर भी हम लोग सारी जगह से हार चुके थे, लेकिन उन्होंने चाइना की सबसे ऊंची जो पोस्ट है उस पर कब्जा करने में सक्षम रहे। इसकी बदौलत उनको नाइनटीन सिक्सटी एट के अंदर पद्म भूषण का अवार्ड दिया गया। इसके बाद वो निर्णायक घड़ी आई नाइनटीन सेवेंटी वन वॉर। उस समय पाकिस्तान का याहिया खान और भारत का फील्ड मार्शल मानेकशॉ दोनों आर्मी हेडक्वार्टर दिल्ली के अंदर एक साथ पोस्टिंग थी। आज़ादी से पहले जब भारत का पार्टीशन हुआ तो उस पार्टीशन के दौरान याहिया खान पाकिस्तान चले गए और मानेकशॉ भारत के अंदर बने रहे। तो याहिया खान भी जनरल बने और ये भी जनरल बने। जब दोनों जनरल थे, तीन दिसंबर को बांग्लादेश की लड़ाई शुरू हुई और ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश को तेरह दिन के अंदर लिबरेट कराने वाले अगर कोई शख्स है तो ये फील्ड मार्शल मानेकशॉ है, जिनकी बदौलत उनके पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया और नाइनटीन सेवेंटी थ्री के अंदर उनको फील्ड मार्शल यानी कि फाइव स्टार रैंक जनरल एनायत किया गया। ऐसे बहादुर जो सोल्जर है, ऐसा जो ऑफिसर है, आज Vadodara संस्कारी नगरी के अंदर पूरे भारतवर्ष के अंदर तीन स्मारक है, एक पुणे के अंदर है, एक दिल्ली के अंदर है और तीसरा आज संस्कारी नगरी Vadodara के अंदर उनका अनावरण हुआ है। तो ये हमारे तमाम Vadodara वासियों को, Gujarat के तमाम लोगों को प्रेरणादायी होगा और उनसे कई सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। ज़्यादा ना कहते हुए मेरी बात को यहीं विराम देता हूँ। लेफ्टिनेंट कर्नल अमृतलाल मकवाना, अध्यक्ष पूर्व सैनिक सेवा परिषद, तमाम ओहदेदार, तमाम सभ्य, जय हिंद, जय भारत, जय जय गरवी Gujarat.